हेलो एवरिबन आप सभी का स्वागत है FTR की स्रीज में जिसमें 36 से संबंधित कुछ को कर रहे थे आज हम परियटन से संबंधित कम से कम 20 प्रश्णों को हल करेंगे और उस प्रत्यक प्रश्ण के साथ जो उसका option दिया हुआ है उसके प्रत्यक के solution को भी देखते हम जाएंग सबसे पहले आप सभी को happy new year आशा करता हूं कि आपका ये साल खुश मंगा लो चलिए एक चीज आपको बतानी थी एक सूचना है कि जो हमारा mobile course चल रहा है उसमें 26 जन्वरी 26 जन्वरी गरतंद्र दिवस की उपलक्ष पे 5% discount चल रहा है वो भी top 100 लोगों के लिए ध्यान र 5% का discount दिया जा रहा है जिस प्रकार से सारे faculties यहां पर FTR में lectures ले रहे हैं यह एक objective pattern पर वो क्या कर रहा है question को deal कर रहा हूं आपको theory बतानी कोशिश कर रहा है इसका जो detail version आपको मिलेगा वो आपको mobile course में प्राप्त हो जाएगा वोटेवर मैंने 36 गड़ का like geography मैंने बताया निखत में अपनी पॉलेटी डिसकस की अनंसर की कुछ topics हैं और आने वाले सारे faculties के आपको mobile course में lectures topic wise मिल जाने के हैं तो आप उसे एक reason purpose से भी use कर सकते हैं दूसरा बात यह है कि competition community के द्वारा FTR मेगा टेस्रीज दो फरवरी को जो FTR मेगा टेस्रीज ऑर्कनाइज हो रहा है उसमें एक चीज ध्यान रखेंगे कि उसमें day by day जो aspirant है वो आते जा रहे हैं लगबग लगबग 2000 से लेकर 200 तक के registration अभी हमारे पास 2-3 दिरों में आ गये हैं और ऐसा माना जा रहा है और ऐसा हम लोग समझ सकते हैं कि आने व पॉइंट यह है कि इतने लोगों के साथ एक competition ठेक और साथ ही साथ उनका result तो आपको एक चीजें पता चल जाती हैं कि हां यार ऐसी भी चीजें और जिसमें आप अपने आपको तुल ना कर सकते हैं कि ठीक है अभी भी एक सप्ता है चीजों को देख लेते हैं जो चीजें उसको और revise कर सकते हैं तो यह बहुत जीज़ादा आपके लिए beneficial होगा खेर आज हम यहां पर परेटन से संबंदित कुछ question करने जा रहे हैं ठीक तो परेटन से संबंदित कुछ question मैंने लिये हुए हैं जिसको आप देखेंगे कुछ चीजें यहां पर याद करने वाले mode में होनी चाहिए और आप उसे याद ही रखें ठीक है तो इसी क्रम में इसी कड़ी में हम पहले question की तरफ आगे बढ़ते हैं तो पहला question है आपका सेमुर गाओ नामक तिर्थ इस्थल कहा है तो इसका आंसर देंगे आप लोग क्या होगा तो इसका आंसर होगा ए कांकिर जिले सेमुर गाओ नामक तिर्थ इस्थल है याद रखेंगे कांकेर के आमा बेड़ा नामक जिसको विकासखन बनाने की बात चल रही है तो आमा बेड़ा नामक जो इस्थल है वहाँ पर एक सेमुर गाओ है जहां पर जहां पर तिर्थ इस्थल है किसका लिंगो देव का आप उत्पत्ती लिंगों मुणों हो रहा है ये जो बारिश हो रहे है या जो भी चीजें Unit जो वह रहे हैं दूसरा यह जो बसतर आज की देट में पैतालिस प्रकार के वादीयंत्र प्रच्र Flight है जिसमें तत्वितत सुसीर और घन वाध्य प्रचलित है ठेक लेकिन इन पैतालिस वाधियंत्रों की जो उत्पत्ती हुई है वो लिंगो की दुवारा बजाये गए कुल 18 वाधियंत्रों से बजाना आना चाहिए तो यहां पर आवज चीज़ को ध्यार रखेंगे दूसरा इस सेमुर गाउं याद रखेंगे रखेंगे सेमुर गाउं में सेमल की वृक्ष को काटने के लिए जाते हैं अपने जीवन में अलग-अलग तरह के प्रयोग करने के लिए चाहे उन्हें प्योप करते हैं, तो उन चीजों के लिए वो पहले लिंगों का फूजा-अर्चन करते हैं और उसके पश्चादो लकडि को काटते हैं। इसी भी मानियत है कि एगर सेमल रिक्ष को काटा जा रहा है और वो जमीन में गिर जाता है। मानियता को समझेे, अगर वो जमीन में गिर जाता है तो उस व्यक्ति से सम्मंदित किसी अन्य व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है तो जब इसे सेमल विर्ष को काटा जाता है तो उसे जमीन में गिरने नहीं दिया जाता तो यहाँ पर आंसर इसका खोगा कांकिर इसके साथ एक चीज और धियान रखेंगे पहांडी पारी पहांडी पारी कूपर लिंगो जात्रा तो याद रखेंगे पहांडी पारी कूपर लिंगो जात्रा जो की सेमुर गाउं में अर्थात लिंगो से संबंधित जो गोड़ी संस्कृति का तिर्थ इस्तल है वहाँ पर पहांडी पारी कूपर लिंगो जात्रा हर 6 साल में एक बार होता है जात्रा जात्रा एक ऐसा वर्ड है जिसे आरे संस्क्रिती की यात्रा वर्ड से लिया गया है एक परकार से देवी एम देवताओं का या एक जुलूस होता है जब मैं जगार की बात करूंगा तब मैं जागरण बोलूंगा और जब मैं यात्रा की बात का संकेत मिलता है ऑप्शन है पाक कला मुर्ती कला अबिने कला और के सज्जा चलिए तो रामगड के बारे में सबको पता है रामगड जो परवत है वह सरगुजा जीले में इस्थीत है रामगड परवत सरगुजा जीले में इस्थीत है पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट इ पहुत से रमायाड कालिन इस्थल प्राप्त होते हैं ठेक और इसी रामगण परवत में जब कालिदाजी दक्षिड कोशल होते हुए दक्षिड कोशल होते हुए वकाटक डैनेश्ट यानि की नाकपूर की तरफ अग्रसर हो रहे थे तब उन्होंने सरगूजा पर विश्राम किया और सरगूजा पर विश्राम करने के साथ ही साथ उन्होंने आसपास के वातावरण प्रकृती के मृदं को देखते हुए उन्होंने मेग दूतम नामक एक रचना की और उस मेग दूतम में रामगण परवत का उल्लिक रामगिरी के नाम से है ठीक अब एक चीज़ और में और याद रखेंगे कि छत्यम घट में काठीज़ रचीट मेग दूत का चत्यस गड़ी में अनुवात किसके खिए तो पंडित मुगरदर पंडे ने उसका अनुवात किया चक्तिस गड़ी में क्या कि अभीनाए कला का उधारण में मिलता है है तो जोगी मारज से हमें अभीनाए कला के बारे में पता चलता है ध्यान रखेंगे और जोगी जोगी मारा गुफा को ही वरूड देव मंदिर भी कहा जाता है और इसका उलेक जोगी मारा गुफा का जो उलेक है वह एक किताब है दियान रखेंगे एक किताब है जिसका नाम है भारत की चित्रकला और भारत की चित्रकला नामा किताब में ही जोगी गुफा को वरुड टैंपल या वरुड मंदिर कहा गया है क्योंकि इस जोगी मारा गुफा में एक मेकप आर्टिस्ट थे जिनका नाम था देवदत और देवदत जो थे वो वरुड देव के भगत थे इस कारण इसे क्या कहा गया आपके वरुड मंदिर भी कहा गया बाकि इसकी स्टोरी आपको सारी से जापके किताबों में मिल जाते हैं तो इसका आंसर होगा C अभी नहीं प्रश नमबर तीन देखते हैं हत्खोज मेला प्रती वर्ष कहां और कम बनाया जाता है हम सभी को पता है हत्खोज मेला जो है वहां गरिया बन में मनाया जाता है यानि हत्खोज नामक जो इस्थान है वह कहां पर है आपका गरिया बन में गरिया बन और महासमुन का यह क्य है क्या को हथखोज को चेख अब पॉइंट यहां पर यह है कि यहां से मेरी कौन सी नदी जाती है यह जाती है मेरी महा नदी ठेख और यहां से बॉर्डर बनाती है कौन सी नदी आ गई इसमें सम्मिलित हो गई आपकी पैरी नदी पैरी की एक सहायक नदी क्या हो जाती है मेर कि यहां पर यहां कि किनारे से एक नदी निकलती है जिसको मैं बोलता हूं सूखा नदी अब यह जो मैंने लिया हुआ याद रखींगे चिप्स की एक 36 गर से संबंदित एक एटलस आती है जिसमें ये सारे नदियों के बारे में भी बताया गया है ये resource मैंने लिया हुआ है ठीक वही से तो ये सुखा नदी सुखा नदी की एक सहयक नदी है जिसको हम बोलते हैं बगदई नदी और बगदई की एक सहयक नदी है जिसको हम बोलते हैं केशुआ नदी ठीक और सुखा की हत्कोच के पास एक और नदी है जिसको हम बोलते हैं सारंगी नदी तो टोटल यहाँ पर हत्खोच के पास यानि हत्खोच के पास जब महा नदी आती है यानि महा नदी जब धमतरी धमतरी से गरिया बन और राइपुर का बॉर्डर बनाते हुए आगे बढ़ती है और हत्खोच के पास जब आती है तो साथ नदियों के पानी यानि कि सोंडूर एक, पैरी दो, महानदी तीन, सारंगी चार, सूखा पाँच, बगदई छे और केश्वासाथ, इन सातों नदियों के पानी को यहाँ पर यह समाहिद करती है और यह कॉश्चन बन सकता है यहाँ पर कि सब तधारा के निर्माड में निमलिकित में से कौन सी नदी नहीं है तो आपको इन नदियों को क्या करना होगा, जानना होगा तो हदखोज में जो मेला लगता है, वो प्रतेक वर्स मकर संग्रान्ती में यहाँ पर एक मेला लगता है जो कि गरिया बन जीले पे इस्थित है, एक परेटन, ऑपरेटन के साथी साथ एक पूरा तात्म की स्थलवी यह हदखोज है तो हदखोज के बारे में आप लोग ध्यान रखेंगे, तो आंसर होगा एक गरिया बन जीला मकर संग्रान्ती, फिर बात करते हैं प्रशन नमबर चार, बहुत ही महत्तपूर्ण परशन है, जरह ध्यान से देखिएगा, सामत सरना किसे कहा जाता है, आप लोग अपना अंसर जाएगा, जो बलरामपुर जीले में स्थित है, चलिए देखते हैं, सर, यहां पूरा तात्वी की स्थाल है, यहां भगन शिव मंदिर की इमारत है, और यहां ब्रहमा की बिन दाड़ी मुझ की परतीमा का नाम है, बिन दाड़ी मुझ की परतीमा है, और उसे हम सामत सरना बोलेंगे, चलिए इसके बारे में समझते हैं, ठीक, तो हम सभी को पता है कि बलरामपुर जीले पे, कहां पे, बलरामपुर जीले पे एक डीपाडी नामा के इस्थाल है, डीपाडी सबको पता है, डीपाडी कौन सा इस्थाल है, एक पूरा तात्वी की इस्थाल है, और इस डीपाडी के उत्खनन के साथी साथ यहां पर बहुत से रहस्यों का उजागर होता है तो इसने कोश्चन कुछा सामत सरना किसे कहते हैं तो इसका आंसर होगा यह एक पुरा तात्वी की स्थाल है जहां पर भगना शिव मंदीर है तो याद रखेंगे शिव मंदीर की बात कर रहा हूँ तो यहां पर विश्रु मंदीर कैंसल तो बह यहां से गलत हो जाता है यह विवा की प्रतिक देवी देवता है नहीं यह एक स्थान है सामत सरना एक स्थान है या इस्थाल बोला है यह एक पुरा तात्वी की स्थाल है ज पूछागी सामत सर्णा किसे कहा जाता है सामत सर्णा एक आर्चियोलोजिकल प्लेस है रिमेंबर दैट चलिए तो यह पूरा तादव की स्थाल है जहां भंगन शिव मंदिर है पहला दूसरा बिन दाड़ी मुच के ब्रह्मा जी की प्रतीमा मिली है और यहां पे नोट कि आप लोग महिसा सुर मर्दिनी की भी प्रतीमा हमें यहां से प्राप्त होती है तथा यहां पे कुछ अपसराओं की कुछ अपसराओं की प्रतीमा है जो वीडा बजाते हुए प्रदर्सित हो रही है तो इस तरीके से हम सामत सर्णा को रखते हैं अगर सामत सर्णा पूरा तातो एक इस्थल के अंतरगत ही एक सामत सरना है क्योंकि जब उत्खनन कार्या होता है तो उत्खनन के दौरां कुछ ऐसे जगहा होते हैं जिसको उस नाम से उस ग्रूप से उसको क्या कर दिया जाता है संबोधित कर दिया जाता है इन टाइटल कर दिया जाता है मैंने पहले ही बताया कुरिया जोर की वहां से नहीं है दूसरा खेड़ा पती का मंदीर यहीं इस्थीत है ब्रह्मा की बिन दाड़ी मुझ की प्रतीमा यहीं मिली है सामत सन्न नामगिस्थान डीपाडी क्या होगा option बताए इसका option होगा C, 3 और 4 3 और 4 इसका सही उत्तर है यहां पर हम देखते हैं कि कौन-कौन सा option यहां पे गलत हो सकता है तो ध्यान रखेंगे तीन ब्रह्मा की दिन दाड़ी मुझ की प्रतीमा बिल्कुल सत्य है दूसरा सामत सन्न नामगिस्थान डीपाडी बना मैंने previous question में इसको solve किया अब बात करते हैं कुडिया जोरी मोरी के मंदिर के बारे में तो ध्यान दीजेगा कि सरगूजा जीले पे सरगूजा जीले पे NH-130 के निकट एक पूरा तात्विक स्थल है जिसे हम बोलते महेशपूर और यह जो महेशपूर है इसका अगर तट के बात करूँ तो यह होगा रिहन रिहन नदी के तट पर यहाँ पर जो उत्खनन कारे हुआ 2008-2009 में यहाँ पर एक व्रिहद इस्तर पर बहुत लार्ज लेवल पर यहाँ पर आर्कियो लॉजिकल सर्वे हुआ और उसके बाद यहाँ पर इसका एक्सकावेशन होता है उत्खनन होता है तब यहाँ पर जो प्राप्त मंदिर थे कुछ प्रतिमाएं थी उनको चार समूहों में डिवाइट किया गया तो पहला जो समूह था वह था सीव मंदिर ग्रूप या सीव मंदिर समूह ठीक दूसरा जो समू था वह था आदीनाठ टीला समू याद रखेंगे आदीनाठ टीला टीला नामा ग्राम के पास आदीनाठ टीला समू तिसरा जो समू था वह था बढ़का देउर बढ़का देउर या इसी का ही नाम है आपका निशान पकना निशान पकना टीला ठीक उसक के बाद एक और आता है जिसको हम बोलते हैं कुडिया जोरी मोरी का मंदिर ठीक है या कुडिया जोर की मोर की मंदिर समू बोला जाएगा अब जो स्यू मंदिर है याद रखेंगे किवल किवल याद रखें एट संचूरी स्यू मंदिर के समू यहां पर मिले आदिनाथ तीला म में ध्यान रखेंगे ध्यान मग्न ड्यान मग जयनतिर्थंकर कौन द्यान लगलें अधीनाथ की प्रटिमा मिली है अधीनाथ तीला से टीला ग्राप के निकट होने के करण इसे अधीनाथ तीला कहा गय экспер बढ़का देवर्या निशान पकना से कुछ मंदीरों के भगन अवस्यस मिले हैं डिस्ट्रोइट फॉर्म में मिले हैं जो कि सैव एवं वैश्णो धर्म को किसको सैव एवं वैश्णो धर्म को क्या करते हैं नित्र तो करते हैं ऐसी प्रतिमाय तथा मंदीरों के अवस्यस मु मंदिर प्राप्ट हुए है जो की जो की आपका 10th 10 खे साथ इसाथ आपका 11th century पैंथ और 11th century विश्णू मंदिर के आधिर प्राप्ट हुए तो याद रखेंगे कभी अगर कूश्यन आता है इक उडिया जोर की मुर्खी क्या है तो याद रखेंगे यह जुडवा है तो इसका ओप्शन होगा सी कोशन नंबर सिक्स पे आते हैं इतिहास करो द्वारा दक्षिड कोशल विजेता निरुपती किसे कहते हैं इतिहास करो द्वारा दक्षिड कोशल विजेता निरुपती किसको कहा जाता है ओप्शन बताएं आप लोग क्या हो सकता है इसका ओप् पृत्वी देव प्रथम तो याद रखेंगे जब हम कल्चुरियों को पढ़ते हैं याद रखेंगा जब हम कल्चुरियों को पढ़ते हैं और कल्चुरियों के साथ ही 36 गड़ एवँ दक्चिड कोशल का मध्यकालें इतिहास पूर्ण होता है लग बलब了 800 साद्व साध्व स वर्सों तक इनका जो षाशन रहा, साथ से लेकर साड़े साथ सो वर्सों तक इनका शाशन रहा, यह चत्तिस गण में अभूत पूर्व, स्थातिस गण की इतिहास को अभूत पूर्व बनाने की पीछे बढ़ा ही महतवपूर्ण भूमिका निभाता है, तो जो कल्चूरियों का या कल्चूरियों के जो प्रथम राजा थे 36 गड़े में कल्चूरियों का दक्षिड कोशल में संस्थापक कि अगर मैं बात करो तो वह हैं आपके कलिंग राज जिनका टाइम था वन थाउजन से लेकर वन जीरो टू जीरो तक याद रखेंगे कलिंग राज के बाद इधर की स्टोरी अलग है इधर की स्टोरी अलग है ठीक इसमें जो प्रतिक राज हैं लाइक कलिंग राज को पढ़ा जाता है फिर कमल राज को पढ़ा जाता है फिर रतना देव प्रथम रत्न देव प्रथम ने marriage alliance के तुरू marriage alliance के तुरू अपने राज्य का विस्तार किया क्योंकि इसने कोमो मंडल के राजा उनकी पुत्री कोमो मंडल के राजा वज्जुक वर्मन की पुत्री से इन्होंने विवा करके पेंडरा वाले छेत्र को क्या किया था? तो रत्न देव प्रथम के बारे में यह आपको जानना होगा उसके प्रित्वी देव प्रथम के बारे में आपको जानना होगा और उसके बाद जाजले देव प्रथम तो जो इस वन्स का यानि कल्चूरी वन्स के दक्षिड कोशल वाले छेत्र में जो सबसे प्रतापी राज ी था जाजल्य देव प्रथम के समय जो सेना पती ते जगतपाल वह एक युवा वर्ग में यूवां में लंग क्या बोल सकते जे लेक्षे रिध्वी प्र्थव हवं से हमें आ जाधे हैं तो जाजल्य देव प्रथम आवम पृत्वृ द्वित गो ढप hm तो प्रथम में nationalization की और क्या किया अपना state को expand करने के कोशिच किया मतलब इसने home front को यानि अपने राज ये के विस्तार तो किया ही किया लेकिन इसने home front में क्या नहीं सुरक्षा नहीं किया कि इसने इधर आपका MP, इधर महरास, इधर बंगाल, इधर UP और इधा दंड कारणी की तरब भी राज के एक्सपांसन में या राज विस्तार में ध्यान दिया, अगर इसकी कमपेर में प्रित्वीदेद द्यूती से करूं तो प्रित्वीदेद द्यूती ने होम फ्रंट को खेल इसलिए आप देखेंगे कि धमतरी, गरिया, बंद, विभीन कीलो का निर्माड किया गया, तो जब इन दोनों राजाओं पे तुलना की बात होगी, आपके प्रित्वी देव द्यूती और जाजले द्यूती प्रथम तो इस चीच को ध्यान रखना है, जाजले द्यूती प् है, लेकिन मैं भी यह चीज़ सोचता हूँ, मैं यह मानता हूँ, जब तक थोड़ा सा इसमें अगर कॉंसेप्ट बिल्ड कर लिया जाए, तो डेफेनेटली चीज़ें और असान तरीके से चीज़ें याद हो जाएंगी, तो जाजले प्रती तो फिर कभी डिसकस करेंगे इ पता चलता है कि कलिंग राज का शाशन तो मान में था, तो डिफरेंट टाइप की कॉपर प्लेट्स होते हैं, लाइक अगर मैं राश्री तुलिकुलु की बात करूं, तो उनका जो कॉपर प्लेट था वो था आरंग कॉपर प्लेट, ठीक, बड़ाज वर्तमान में राश्र ठीक है, तो चलिए, नेक्स कोशन की तरब बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं कोशन नमबर सेवन, जिसमें है, स्री मजजा जल देवश्यकिर्तियम कहां अंकीत है, तो इसका आंसर होगा, बी, पाली का शिव मंदिर, तो ध्यान रखेंगे, जो पाली का शिव मंदिर है, ठी की बाढवंसी थे, ठीक, विक्रमा दिते नामक राजा, जो की बाढवंसी थे, उन्होंने इस पाली के शिव मंदिर का निर्माड करवाया, और एक उपाधी धारण की, जिसको बोला जाता है, जैमियू की उपाधी, ठीक है, और इस मंदिर का जिर्णों धार जो करवाया, वो करवाया जा जले देव परथमने, जैसे कि मैंने पिछले कोशन ने बताया कि, कल्चूरी कालीन, बहुत से मंदीरों का निर्माड होता है, और यहां पर जो मंदिर का निर्माड हुआ, उसमें मैकसिमम जो मंदीरे थी, वह शियु मंदीर थी, और उसके निकट एक दागों का निर्मान करवाया वहाँ पर उने श्यू मंदिर का धि-Nirm satr слова के दुदार उसका लिख्यू धार ज्यूंधार जाजले देव प्रत्वी प्रत्रम के पुत्र अपने राजी का विस्ता पूरे इस तर पर किया था और वहाँ पर राज्य विस्तार के दौरान वहाँ की प्रजा की धार्मिक भावनाओं को ख्याल रखते हुए इन्हों ने बहुत से मंदीरों का निर्माण एम उनके मंदीरों का जिर्णो धार का कारिय किया था ठेख अब पॉइंट यहाँ पर यह है कि यहाँ पर स्री मजजल देवश्य किर्तियम का मतलब यह है कि जाजल देव ने यह बताने की कोशिश की थी इस सब्द के अंकन के दौरा कि उनकी किर्ती उनकी किर्ती पुरे विश्य में फैल रही है इस तरह से 3-4 जगहों पर स्री मजजा जल देवश्य किर्तियम का अंकन देखता है पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखेंगे इस मंदीर के द्वार पर गंगा और यम्ना गंगा और यम्ना का स्वरूप यानि गंगा और यम्ना नामक इस्त्रिया यहाँ पर अंकन है ठीक और 36 रड़ के बहुत से मंदीर इस्थापतिकला में आपको मंदीर के द्वार पर आपको गंगा यम्ना की आकरिती देखने को मिल जाएगी तीसरा पॉइंट ध्यान रखेंगे एक मंदीर इस्थापतिकला की बात जब चल रही है तो मैं बात कर दूँ मड़ाई की आप सबको पता है मेला और मड़ाई दो चीजे होती है ठीक इसके बारे मैं अभी डिसकस ना करता हम सिर्फ मड़ाई वर्ट को हम लेंगे तो याद रखेंगे प्राचिन काल में जब एक राजा दूसरे राजा के राज्य पे आक्रमण करता था और आक्रमण करने के दौरान उस राजा को जब वो हरा देता था तब उस राजा के दौरा जहां पर वो मंदिर निर्मित किया गया था जो राजा हरा है उसके द्वारा जो मंदिर बनाया गया था और जो उसके राज्य का सबसे प्रतिष्ठित मंदिर था उस मंदिर का जो उपरी हिस्सा होती है उसको तोड़ दिया जाता था यानि कि उस मंदिर के उपरी हिस्सा को तोड़ कर जिस राजा ने उस राज्य को जीत पित कर देते थे तो वो जो मंदिर का जो टुकड़ा जो उपर का हिस्सा था इस सीच को जब राजा के दौरा अपने राज्य में ले जाया जाता था ठे ढोल बाजाओं के साथ अपनी विजय की गाथा गाते हुए और अपनी जीप की खुशी मनाते हुए तब इस टुकड़ से यहाँ पर यह वाला पॉइंट हम डिसकस करते हैं सांती सांथ ध्यान रखेंगे इसमें एक पॉइंट है शिव मंदिर बेलपान ध्यान रखेंगे यह जो शिव मंदिर है यह बेलपान बिलासपुर जीले पर और यहीं पर आबा क्या है नर्वदा कुंड है तिसरा आप दसवी और ग्यारवी कल्चूरी कालिन मंदिर है और इसे सोमराज कौन याद रखेंगे सोमराज नामक ब्रामर ने इस मंदिर की स्थापना की थी पतालेश्वर मंदिर जो है वह काले ग्रेनाइट पत्थर से कौन सा काले ग्रेनाइट पत्थर से यह बना हुआ है बाकी शि यान इसका जो शिवलिंग है वो काले ग्रेनाइट चमकीले पत्थर से या बना हुआ है तो इस तरह से प्रश्ण नमबर साथ का जो आंसर होगा वह होगा वह शिव मंदिर पाली फिर आते हैं प्रश्ण आठ भोरंदेव मंदिर की मुर्तियों में किस भाव की प्रधानता दे स्थीत है तो कवर्दा जीले के बारे में बहुत से महतपूर्ण तत्य है जो आप लोगों को पता होने चाहिए ठीक है तो यह जो भोरंदेव मंदिर है ध्यान रखेंगे इस भोरंदेव मंदिर पर जो मुर्तियों की भाव की प्रधानता है वह स्रिंगार कौन सी है भोरंदेव मंदिर को 36 का का लातीर इवं 36 का कलातेर्थ TW be कहा जाता है तो पहला हमारा पॉइंट siada का स्यूर हो गाला इस लिए क्योंकि भोरम देओ, यह हम भोरम देओ के आसपास जो मुर्तियां हमें प्राप्त हुई है, चाय हो मडवा महलो, चाय छेरका महलो, वहाँ पर संबंदित सारी मुर्तियां काले ग्रिनाइट पत्थर से बनाई गई है, इसलिए यह जो तिर्थ स्थल है, यह जो धार्मिक परे देखने को मिलता है, इसलिए इसे 36 गड़ की कला तेर्थ भी कहा जाता है, यह तो हमने देखा भोरम देओ के बारे में, इसके बाद एक चीज़ याद रखेंगे, यहाँ पर मडवा महल भी है, और मडवा महल जो है, ठेक, यह जो मडवा महल है, मडवा महल को बनवाया था, राम चंद्र देव ने, राम चंद्र देव ने इसे 1349 से बनवाया था, कल्चूरी, राचकुमारी, अंबिका देवी से विवा के दौरान, यह विवा के प्रतिक के रूप में, इस मडवा महल की स्थापना होती है, और यह जो मडवा महल है, ध्यान रखेंगे, इस मरवा मह में फड़ी नाग डायनेस्टी, फड़ी नाग डायनेस्टी की पूरी की पूरी वनसावली दी हुई है, अब मैंने पॉइंट बात किया, फड़ी नाग डायनेस्टी की तो ध्यान रखेंगे, यहाँ पर एक प्लेस है, जिसका नाम में पच्राही, यह उसे और बोला जाता कि सभ्यता के साक्ष या बसाहट के साक्ष भी प्राप्त होते है, यानि हमने यहां पर तीन पॉइंट डिसकस किया, भोरम दे को चतीसरगड का कजुरा हो, चतीसरगड का कालातिर, च legitim का कलातिर, फिर हेम ने बात किया, मड़वा महल के बारे में, और फिर हमने थोड़ा सा फैक्ट देख लिया सीली पचराई जो कि हाप नदी के तट पर है और आपके फड़ी नाग डाइनिश्टी से संबंदित यहां पर क्या है उनके बसाहटों के साक्ष मिलते हैं चेक चलिए तो इसका प्रश नमबर आठ का जो आंसर होगा देन हम नेक्स कोशन की तरब बढ़ते हैं प्रश नमबर नौ तारा की धात्विक प्रतीमा जो वर्तमान में लॉस एंजलीस की संग्राले में इस्तित है कहां से प्राप्त हुई है चलिए तो यह कोशन जो है इस कोशन के तुरू में और भी कोशन डिसकस कर लेता हूं इसका इसका अंसर होगा भी सिरपूर कि यह जो तारा की पृतिमा थि वस शीरीजण तो मैं बात करते हैं जी लिलागार नदी तड़ पर है तालागाओं की इस नदी के तड़ पर इस्थीत है तो आपको ध्यान रखना या मन्यारी नदी के तड़ पर इस्थीत है तो आपको ध्यान रखना या महा नदी के तड़ पर इस्थीत है और खेरागड की इस नदी के तड़ पर इस्थीत है याद रखेंगे यह आमनेर पिपरिया मुस्का के संगम पर इस्थित है तो इस तरीके से इस कोश्चन को हमने इस तरीके से डिल किया फिर हम लोग नेक्स देखते हैं प्रश नमबर 10 जिसमें लिखा है मलहार के बारे में सत्य कतन है चलिए ओप्शन देखें आप लोग बिलासपूर जिले की मस्त पतालेशवर मंदीर है मैंने थोड़े देर पहले दो कुश्चन पहले इसको मैंने आपको डिस्कस किया था पतालेशवर मंदीर क्या। पतालेशवर मंदीर क वत्तंगे साक्ष प्राप्त हूं यह भी बिलकुल सत्य पूर यह we इस्थित है साथी साथ जो तीन तसील हुआ वह कहां निकल गया पेंडरमर वह है वह गोरेला में ठीक है चलिए तो यहां पर एक नदी आती है जिसका नाम है लिलागर ठीक और लिलागर आपके शिवनात में जाकर मिल जाएगी मुकंदपुर्णामा के स्थान पे इसी यह आपका शिवनात साक्ष मतंलब एक टरफ और स्यत्रम शिवनात और आठब लिलागर और शिवनात नत्го नदियों से घीर होने के यह जो छ्येतर था यह एक बंदर्गा छेत्र था पहला चीज़, दूसरा यह एक वैपार केंद्र था, इसमें वैपार केंद्र भी था, अर्था यह ट्रेट सेंटर की रूप में भी प्राचिन काल में काफी ज़्यादा प्रशिद्य था, क्योंकि यहीं मलहार के पास हैं, हमें रोम के सिक्के और विदेशी मुद् इससे यह पता चलता है कि यह नाम मलाल से होता है और जो है मल्ला सूर का अब प्रसिद्ध रखेगा तो इस तरीके से हम देखते हैं option no.4 एकदम सही हो जा रहा है ठीक option no.3 भी बिलकुल सही हो गया option no.1 भी सही हो गया option no.2 आपको याद रखना है प्राचिनगड का किला मलहार में स्थीत है इसके साथ एक point और याद रखेंगे कि यह जो मैंने प्राचिनगड का किला बताया आपको ठीक प्राच प्राचिनगड फोड प्राचिनगड फोड करेक्ट यह सेंट्रल प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट से यह राज्य संरक्षित इमारते नहीं है अच्छा इसका आंसर क्या होगा भी या question no.10 का उप्रोख सभी यानि कि all of the ever option no.D अब चलते हैं हम लोग प्रश्न no.11 की तरफ तो प्रश्न no.11 है वह लिखा हुआ है दस्मत गाथा 36 गड़ से कीस जिले से संबंदित है option no.A राइपूर option no.B बालोद option no.C सरगूजा और option no.D दुर्ग आप लोग आंसर देंगे तो बताएं कीस जिले से संबंदित है यह दस्मत गाथा तो ध्यान रखेंगे कि यह जो है दस्मत गाता किसी विर्ता लेकिन अधारित नहीं है हमें पता है कि जो गाथाएं होती है जो लोग गाथा लेकिन या एक नारी के आत्म सम्मान एवं रक्षा से संबंधित एक गाथा है जो की दुर्ग जिले में प्रचलित है और इसे दस्मत ओर्णिन भी कहा जाता है इस चीश को आप लोग ध्यान रखेंगे ठीक है इसे दस्मत ओर्णिन भी कहा जाता है कोशन नमर 12 डुंगरगड़ के बारे में सत्यक अथन है डुंगरगड़ की प्राचिन नाम कामवती पूरा में दो डुंगरगड़ में बमलेशुरी मंदिर इस्तिद्या तीसरा मां बमलेशुरी देवी मंदिर का निनमार राजा बदरसाल ने करवाया था तो पहला जो है विशी मुनी के द्वारा उन्हें बोला गया कि कामक्या देवी से आप बरदान मांगे क्योंकि आप उनके क्या है उनके पूजा करने वाले वैक्ति हैं तो विरसेन जो है विरसेन ने उनकी पूजा अर्चना की ठीक उनके लिए तब किया तब जाकर एक पुत्र जिसका नाम क पर इस नगरी का नाम कामख्या नगरी तता बाद में अभरंशित होकरे कामवती पूरम हो जाता है ठीक तो इस तरीके से विरसेन से संबंधित दो तथ्या आते हैं कि डोंगरगड जो है वह कामख्या नगरी और साथ ही साथ कामवती पूरम अब पॉइंट होता है नेक्स इसके बाद और कुछ अन्यतत्य देख लेते हैं तो ध्यान रखेंगे यहां पर एक काम कंदला एक तलाव है ठीक यहां पर एक काम कंदला तलाव है और इस काम कंदला के बारे में भी बहुत से क्योंदिंतिया डोंगरगर के आसपास प्रचली थैं आप सब को पता है त्प्राचिन तائम में या प्राचिनकाल में इसका नाम डूंगर राज भी था तो एक तरीकिसे हमने कामख्या नगरी के बारे के बारे में बात किया उसके बार डूंगर राजी के बारे में बात किया फिर डूंगर गड़ के बारे में बात किया और यह जहां है वह राजनंद गाउं जीला इसका पहले नाम नांद गाउं था नांद गाउं इसलिए था क्योंकि यहां पे बैरागी शाशकों पहले शाशन किया था, और वो वैश्णों के उपासक थे, इसलिए इसका नाम नांद Гाओं होता है, साक ही, साथ नांद का मतलब होता है, चीटी閹शन की यृटी ला, इसलिए इसका नाम नांदगाओ पड़ता हो, बाद में धीरे से यह राजनंद गाओं पड़ जाता, और के बाद राजनानगा और रियासत और राजनानगा और रियासत के बाद राजनानगा और जीला अर्थाद वो जीला जो अपने अंदर तिन रियासत को समाविशित करके बना पहला चुई कदान दूसरा खेरा गड़ा तिसरा राजनानगा और रियासत तो इस तरीके से हम इसका आंसर जो होगा वह होगा डी आंसर डी आरंग आरंग कहां पर है आप सबको पता है राइपूर में तो याद रखेंगे यहाँ पर 10th century हमको मिलता है बागेश्वर बागेश्वर टेंपल मिलेगा दस्वी सताब्दी का बागेश्वर मंदिर हमें मिलेगा तथा 11-12th century का यहाँ पर हमें जैन मंदिर जिसको हम बोलते हैं भांडल देव टेंपल या भांडल देव मंदिर की प्राप्ति होती है तो यह दो मंदिर तो एटलिस आप आरंग को ले या बाग देवता करके बोला जाता है लेकिन इसे आप ध्यान रखेंगे बागेश्वर टेंपल और 11-12th century इसे आप बात करेंगे भांडल देव मंदिर जैन मंदिर इस्तित है साथ ही साथ एक चीज और याद रखेंगे इंदल देवल मंदिर तो यह जो इंदल देवल मंद कहां पर है तो कंठील देवल है आपका रतनपूर में तो रतनपूर में कंठी देवल भांड देवल और इंदल देवल को आप लोग मेरे खाल से सबको पता है तो प्लीज इसे आप पोस्ट करें चलिए तो कोशन नमबर 13 का जो आंसर होगा वह होगा डी इसके पस्छाथ हम में चलते हैं कोशन नमबर 14 की तरफ तो कोशन नमबर 14 है वह है 36 कभिर पConf mainly में मेले का आयोजन करते हैं प्रतीवर्ष निम इस्थान हो पर मेले का आयोजन करते हैं चलिए देखते हैं पहला option दिया firearm मे गिरौथ-पूरी में तिसरा है दामा खेडा में चौथा निया है खर कुदूरमाल और दामा खेडा जो है यह कबिरपंथियों से संबंदित एक इस्थल यह धार्मिक इस्थल है जिसमें दामा केडा को कबिरपंथियों का तिर्फ इस्थल भी कहा जाता है तो चारे आप्षन को हम लोग एक बार करते हैं नद्यों के अधार पर देखेगा पूरी में गुर्गासिदाजी का जन्म होता है पहला पॉइंट दूसरा छाता पहाड में गुर्गासिदाजी को ग्यान की प्राप्ति होती है और तीसरा भंडार पूरी में गुर्गासिदाजी को को निर्माण की प्राप्ति होती है तो तीन चीजे आपकलियर हो गया एक त पूरी में इनको किसकी प्राप्ती होती है निर्माड की प्राप्ती होती है अब तिसरा पूइंट आते दामाखेड़ा की तरफ अगर दामाखेड़ा में अगर रिवर के बारे में बात करेगा तो अगर आप्षन में कोई और रिवर ने दिया तो आपको शिवनाथ ही लेना ह तो दामा खेड़ा की नजदिक पे शिवनात रीवर है आप शिवनात रीवर को मानें उसके बाद चौथा है आपा खरोध खरोध जो है यह महानदी शिवनात एवं जोक के संगम इस्थल यानि शिवरी नरायट से 2-3 किलो मिटर दूर पर इस्थित एक इस्थल है और यह जो इसका जो प्राचिन नाम था यह इंड्रपूर था और यह सरपूरी डायनिश्टी से समबंदित यहां पर क्या है एक मंदीर जिसको हम क्या बोलते हैं लखनेश्वर मंदीर याद रखेंगे लखनेश्वर मंदिर बोला जाता है क्योंकि यहां पर एक लाथ चामल चणहाने की परंपरा है साथी साथ इसे लक्षमण रेश्वर मंदिर भी बोला जाता है ठीक तीरपूर के जो विश्डू मंदिर है उसे लक्षमण मंदिर बोला जाता है और यहां का जो शिव मंदिर है कहां का खराओत का उसे लक्षमण प्रिश्वर मंदिर बोला जाता है इन दोनों का ध्यान रखेंगे इसके बाद एक चीज और द्यान रखें गिरौत पूरी में सतनाब धर्म से संबंदित होने के कारण यहां पे माग सुकल पक्ष माग सुकल पक्ष दस्मी से पुर्णिमा तक कब तक माग सुकल दस्मी से प्रथिया आपको याद रखने होते हैं कि कौन-कौन से प्लेस में किस-किस प्रकार के मेला लगते हैं आगे हमें कोशन अभी देखते हैं जिसमें आपको कुछ चीजे और क्लियर हो जाएंगी तो कोशन नंबर जो 14 था उसमें हमें पता चल गया कि कबीर पंथी में प्रती सुक लपक्च समझ में आरी बाते चलिन उसके बाट मैक्सन है आपका कुशन डंबर 15 हयालब लामांगने की परंपरा ओं कि क्याला मांगने की परंपरा काउंसे मेले में इस्थीथ है या प्रचलीफ है तो पहला point है संकरगड का घिर्रा मिला दूसरा बस्तर का चित्रकुट मिला तिसरा राम नामी बड़े भजन का मिला और चौथा रवताई मडी का मिला तो कौन सा होगा answer बताएं ख्याला मागने की परंपरा है कहां पे तो इसका answer होगा संकरगड का घिर्रा मिला यानि की बलर इसको संकरगड में कौंसा मिला प्रसिदः कौंसा घिर्रा मिला प्रसिदः इस इसका सगरण ग अप्रसिद्ध के उसके बाद रखते हैं इसमें 3 नमबर में राम नामी बड़े भजन का मिला तो राम नामी गहां और इस राम नामी के दौरा जिस प्रकार का मेला यहां पर लगता है इंके समू के दौरा उसे हम राम नामी बड़े भज़न का मेला कहते हैं तो ये जो राम नामी संप्रदा है या महा नदी के तट पर, महा नदी के तट पर जांगिर चांपा और कुछ पोर्शन में राइगण में ये विराजमान रहते हैं, महा नदी के तटो पर ही इनका वास होता है, और ये और ये राम और नाम, राम नाम, राम नाम करके पूरे स तरीर पे इनकी टैटू या गोदना ये गोदवाते हैं तो इस तरह से एक राम नामी संप्रदाय के बारे में आपको पता है कि मुख्यता कौन से जांगीर चांपा जीला और दूसरा राइगड जीला पे इस्तीत है ठीक चलिए उसके बाद चौते नंबर पे लिखा हुआ है राउताई मड़ी तो ध्यान रखेंगे राउताई मड़ी जो है वह कौसिर नामा के ग्राम है राइगड पे ठीक राइगड पे एक कौसिर ग्राम है और इस कौसिर ग्राम में लगबग लगबग जन्वरी के समय ही जन्वरी के समय ही राउत जाती के द्वारा यहां पर एक राउताई मड़ी होता है जो की काफी प्रसिद्ध है और इस कौसिर गाउं में ही कौसलेस्वरी कौन सी कौसलेस्वरी कौसलेस्वरी देवी टेंपल है ठेक तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो राउताई मड़ी होगा वह राइगड़ जी लेके कौसिर ग्राम में हो और वहां पे कॉसले शुप्र सुपहों और यहां घंग मंदीर कों ऩाइब रहुता है जैसके आपका कुदरगण हो गया कुटी घात हो गया जहोसर 憂या वाला बेल्ट है आपका यहां पर राम नौमी में मेला भरता है और कोरिया वाला कुछ छेत्र होगा लाइक कोरिया बैकुनपुर वाले छेत्र में यहां पर गंगा दशारा के समय मेला लगता है इसको और ज़्याद एक्स्प्रेंड ना करते हैं मगले कुश्ण की तरफ रु और यह जो मेला जो मैंने बनाशारा भरता है जिसको हम बोलते हैं घुंड़या का मेला तो बगनई न दि और सुखा-NALA के संगम पर यानि उनकी त्रिमिडी संगम पर यह मिला घुंड़या का मिला जो हत्कोज की निकठी है वहां पर होता है ठीक और हत्कोज में हमने मिला कहां पर बात किया था मकरजंगरांती पे इसका नाम करार बिलासा नामा केवटिन के नाम पर हुआ इसको संसकारधानी भी कहा जाता है 30 सितंबर 1999 को सोल्वे रिल्वे जो बिलासपूर मुख्याली गोशना की गई गारे पिलमा सेक्टर डी बिलासपूर संभाग में इस्थित है इसकी यह बात कर रहा है यानि कि बिलासपूर संभंदि सत्य कतन कौन सोवा पहला सत्या बिलासा बाई केवटिन यह सभी को पता है याद रखेंगे बिलासपूर का नाम एक अन्य किवदंटी के अधार पर या प्राकरतिक वस्तु के नाम पर भी दिखता है क्योंकि यहाँ पर पलास के पत्ते हमें ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं इसलिए इसका प्राचिर नाम जो था वह था पलासपूर अब पलासपूर फिर अबरंसित होगे इसका नाम पढ़ गया हमारा बिलासपूर अब बिलासपूर के पच्चात इसका नाम पढ़ा हम हमारा बिलासपूर तो जब कल्चूरी काल होता है तब इसका नाम क्या होता है पलासपूर होता है फिर यहां पर आपकल्यार साय के समय बिलासबाई क्योटीन आती है आप सब धानी की जुरत नियों फोर्थ विलासपूर संभाग में हैं लेकिन जीले की अगर बात करें तो ध्यान रखेंगे यह राइगड जीले पे इस्तीत है इसलिए इसका आंसर होगा कोशन संभाजर को ये पे संसेड घर कहा जाता है और के अगर्ण जदए ४ाइंड हिए इस्तीत है यह सारे सरगुजा बढन में इस्तीत है चलिए खोशन संभा बंठ चलते हैं कोशेशegen डमब 18 की तरह रूप करते हैं तो ध्यान दिजिएगा कोश्चन नमबर 18 इस्टेलेक टाइट और इस्टेले मेगनाइट आकरितियों के बारे में सत्यकतान है पहला इस्टेलेक नमबनाइट गुफा की चट से चुना यूगत जल के बहाओ से बनती है यानि की जो लाइम स्टोन यानि कैल्सियम जो कार्बोनेट हो जब नीचे गिर तो यह बोल रहा है दूसरा इस्टेलेक टाइट गुफा के धरातल में चूना पत्थर के जमाओं से उपर उप्टी वी आकरितियों की बात कर रहा है ठीक इस्टेलेक टाइट में इस्टेले मैगनाइट से निर्मित बस्तर में कुटुमसर गुफा है ठीक यह आकरिती से न पानीजिरमीत जो घुफा है कुटुमसर он और बगारवि गुफा तिख यह बहुग ही गुफा है और यह कहां परक्सथिथ है आपके बस्तरजिले पे और बस्तर जिले में कहा इस्तिथ कांगेर वैली नेशल पार्क मे तो ध्यंद देते हैं ठीक यह इस तरीके से आप सबको पता है कि बस्तर वाले एरिया में यहां पर चुने का बिंजावर सिरीज चुने के हमने तीन सिरीज देखा था पहला राइपूर सिरीज बिंजावर सिरीज और चंदरपूर सिरीज तो बिंजावर सिरीज वाला जो भाग है यहां पर जब पानी बस्तर ने बहुत सेटीमेंटरी रॉट्स में होता है क्योंकि असानी से पानी के दवारा कट जाता है या उसे काड़ तरीके से नीचे आ और उसके बाद यह धीरे धीरे यहां पर भी आकरिति का क्या कर रहा है निर्माण कर रहा है तो इस तरीके से यहां पर हमें आकरितियां दिखने लगती है अभी वहां की आकरितियां थोड़ी धूमिल पड़ गई है क्योंकि वहां पर हम मानवों का प्रवेस हो गया है जिससे कि एका प्रिक्ट होगा है जिसे रिंगे चमक थोड़ी कम उगयी है लेकिन पॉइंट यह है कि यहां पर इसे का क्या दयेगा इस इस कहा जाएगा इस ट्लोह है इस घ्राइट जा जाएगा त्योह थि तो stele magneite जो है stele magneite मा यानि मचली नीचे यानि नीचे से उपर को आखरिति को stele magneite और जो opposite आगया उसे stelectite कहा जाता है तो चुने से निर्मित यह आखरितिया है और कोटम सर गुफा का अन्य नाम है कोटम सर गुफा भी बोला जाता है और यहाँ पे अंदर पे एक शिव लिंग या शिव की प्रतिमा भी इस्थित है ठीक और यहीं पर कोटम सर गुफा में कुछ अन्दी मचलिया पाई जाती है जिसकी कोछ सरोपर्चम डॉक्टर संकर्तिवारी ने की थी अंदी मचलिया इसलिए क्योंकि यहाँ तक सूरी का प्रकास नहीं पहुच पाता जिसके कारण उनके आखों के सामने एक हल्की सी इसकीन की या एक प्लाज्मा या जिल्ली सी परत चा गई है जिससे वो देखने में असमर्थ हो जाते हैं वहाँ जिंगुर की भी प्राप्त की थी तो इसका अंसर होगा केवल सी यानि केवल तीन और चार अब हम चलते हैं प्रश नंबर 19 के तरफ खरोत के बारे में निम्लिकी सत्य कतन है इसके पहले ही बात हुआ था पहला पॉइंट दिया हुआ है चत्तित लड़के खरोत में लक्षमने ने शुवर मंदीर इसी है ठीक है दूजरा चत्तित लड़का कासी खरोतों कहा जाता है ठीक तीसरा खरोत जांगिर चांपा जिले में ठीक और यह महानदी के तड़ यह भी सत्य है तो इस तरीके से मैंने पिछले कोश्चन में सारा चीजों को डिसकस किया था तो मेरे कहाल से इसका ऑप्शन जो हो है इमाम पांडू डाइनेस्टी के समय यानि कि 36 लड़के प्राचे नितिहास में जो खरोत था या इंद्रपूर के नाम से काफी प्रसिद्ध था चलिए उसके प्रश नंबर 20 में आते हैं तो प्रश नंबर 20 है 36 लड़के निमलिकित इस्थान यानि उत्खनन के फल्स रूप में जाने जाते हैं ठीक है तो याद रखेंगे प्रेटन के रूप में जाना जाना मतलब पहले यहां पर पता चला कि यहां पर कुछ चीज़ें हैं फिर यहांका एक्सकावेशन होता है और एक्सकावेशन के पश्चा यह परेटन की रूप में इसको क्या कर दिया प्रशिद्ध कर दिया गया इसमें पहला option है 45 और फणीनाघ बंसियों के बस बहुत हाट का साथ्छा में पचराही से मिलता है दूसरा पॉइंट याद रखेंगे महिस्पूर के बारे मैंने पहले भी डिसकस किया महिस्पूर में हमें शिव मंदिर आदिना टीला निशान पक्ना टीला और कुडिया जोर की मंदिर सम्हों मिलता है और जैसे यह उत्खनन का रहे दो जर आट और नौ में स्टार्ट होता है तब यह वाला प्लेस प्रशिद्ध प्रेटन इस्थल की रूप में इस्थापित होता चला गया और राजसरकार के दौरा यहां पर कारे किया जा रहा है है चौंथा पॉंट याद रखेंगे सिरफूुर अप सबको पता है ति इस्थफर उत्खनन होते रहता है और सिरफान के दौरां हमें बहुत शीप प्रतिमाहनी ली है चाहे वो सुरंग तीला की बात करूं चाहे अच्छा सुरंग तीला में आर्विदिक आर्किटेक्ट्चर यूज हुआ है आर्विदिक आर्किटेक्ट्चर का मतलब इसकी जो जोड़ाई होती है वह आर्विदिक मसाले से हुई है तो सुरंग तीला हो गया जैन जिनको मड़ी की उपादी दी गई तो नकपूरा जो है यहां पर पारशुनात की मुर्ती जो मिली वी थी जो खंडित मुर्ती थी उसे स्थापित किया गया और जो पारशुनात है थी उस पारशुनात की मुर्ती स्थापित होने के कारण इसे पारशनगर भी कहा जाने लगा थी पारशनगर भी कहा जाने लगा अब पॉइंट यह है कि यह पारशनगर अर्थाथ पारशनाथ की नगरी उसके पस्चाथ क्या होता है यहां पर कुछी दूर में निकट में गावालों को एक खंडिक चरणपादुका मिलती है और उस चरणपादुका को यहां पर रावल मल जयन जी को दे दिया जाता है कि वह जैन तिर्थ एम जैनधारमिक इस्थल के निर्माण में कारिकर रहे थे तो गांवालों के द्वारा उसको भी दिया गया इस तरीके से नकपूरा का जो विकास हुआ वो जैन धार्मिक इस्थल जैन परियटन इस्थल यंग जैन तिर्स इस्थल के रूप में चतिस गड़ में राजसरकार के सहयोग से अभी भी अग्रसर है तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नमबर डी वन टू एन फूर फिर चलते हैं प्रश्ण ट्वेंटीवन पे तो जो प्रश्ण ट्वें लें घी लृफंवे याद रखेने ला आप याद कैने के लि Murder बताया आप सर्गुजा वाला वाह मैंक्सम मैंनों से संबांडीत ही मेले यहां पर भरते सुर्वात यहीं से होती है संभात में यहां पर राम नौमी को इस तरीके से मनाया जाता है एक चीज़ और दियान रखेंगे जब मैं बात करूंगा चैत्र का थे 36 गड़ में मैक्सिमम पर्वजों मनाय जाते हैं चाहे वो ट्राइबल में हो चाहे मैंधानी भाग में हो वो मनाय जाते हैं सुक्ल में मैं पूरी की बात नहीं करें मैं में मैक्सिमम की बात करो है इने अधिकतम पर्वस्क dispersed में मनाय जाते हैं तो चैत्र की जो नौरात्री आती है वो सुख्ल नौ तक आएगी उसकेबार की नाौ से लेकर सुक्ला नौ तक तो याद रखेंगे चैत्रा नौरात्री सुक्ला वन टू नाइन क्वार नौरात्री सुक्ला वन टू नाइन तो यहां पर नौमी होगा इस दिन राम नौमी मना लेंगे चैत्र सुक्ला नौमी को राम नौमी और क्वार में नौमी मनाना चाहिए ल राम और रावण का एक संबन आप लोग कथाओं पे दिखते हैं ठेक तो इस तरीके से question number 21 का जो answer होगा वह होगा आपका C ठेक चलिए तो इस तरीके से हम लोग ने अगर कुछ डाउट से तो आप कमेंट में डाउट कर सकते हैं तब तक के लिए धन्यवाद cgpsc की संपूर्ण तयारी के लिए competition community के youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले